नमस्कार मैं पूजा वर्षिष्ट आप सभी कब बोल्ड स्काई में स्वागत करती हूँ लॉंग और इलाइची का उप्योग अधिकतर भारतिये घरों में मसाले के तौर पर किया जाता है ये दोनों खाने का स्वाद बढ़ाते हैं साथी पोशक तत्वों को भी बढ़ाते हैं लॉंग में मैंगनीज, विटामिन के, पोटेशियम, बीटा, कैरोटीन और प्रोटीन काफी अच्छी मातरा में पाया जाता है इसके अलावा लॉंग में फाइबर और कार्बो हाइडरेट भी होता है लॉंग की तरह ही इलाइची में भी मैंगनीशियम, पोटेशियम, आईरन, कैलशियम, विटामिन B6, प्रोटीन, फाइबर, रिबो, फॉल्विन और नियासिन जैसे पोशक तत्वों पाये जाते हैं अगर आप लॉंग और लाइची दोनों को एक साथ मिला कर खाते हैं तो इससे आपको कैला अब हो सकते हैं इम्यूनिटी बढ़ाए लॉंग और लाइची का सेवन करने से आपके शरीर के रोग प्रतिरोदक शम्ता भी तेज होती है अगर आप बार-बार बीमार पढ़ रहे हैं तो ऐसे में लॉंग और लाइची का एक साथ सेवन कर सकते हैं पाचन तंत्र ठीक करें खराब खानपान की वज़़से अधिकतर लोगों को पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पढ़ रहा है ऐसे में आप अपने पाचन तंत्र को ठीक रखने के लिए लॉंग और लाइची का सेवन कर सकते हैं कब्ज से छुटकारा दिलाए जब पाचन सही से काम नहीं करता है तो कब्ज बनने लगती है ऐसे में पेट में दर्द मलत्याग में परेशानी होने लगती है अगर आपको भी अकसर ही कब्ज रहता है तो लॉंग और लाइची का सेवन कर सकते हैं टॉक्सिंस निकाले समसमेबर बाडी को डिटॉक्स करना बहुत जरूरी होता है बाडी को डिटॉक्स करने से लिवर किड्नी या आतों में जमागंदगी आसानी से निकल जाती है मूँ के दुरगंद दूर करें लाइची मूँ के दुरगंद दूर करता है साथ ही कैवेटीस से भी छुटका रादिलाता है लाइची खाने से उल्टी और जी मिचलाने की समस्या से विराहत मिल सकती है आप भी लाइची को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं लाइची एक साथ लेने से आपकी कई स्वास्ते समस्याएं दूर हो सकती है लेकिन लाइची तासीर बेहत गर्म होती है ऐसे मेगर आपके शरीद के प्रकरती बित्र है तो डॉक्टर की सरह परी इसका सेवन करना चाहिए फिलाल जानकारी में इतना ही ऐसी ही वीडियोस के लिए चानल बोल्स काई सबस्क्राइब करें